नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कल Bank Nifty 22 नवंबर के दिन कहां पे कामकाज कर सकता है, आपके कॉल पुट के क्या टारगेट होंगे। बट उससे पहले देखते हैं दोस्तों मार्केट ने आज कहां पे कामकाज किया। दोस्तों Bank Nifty ने पहले तो हमें आज एक गैप डाउन ओपनिंग दी, तकरीबन इस लेवल के आसपास 42,300 के लेवल के आसपास। दोस्तों इसी लेवल पर मार्केट ने गैप डाउन देने के बाद एक पुल बैक लिया और उसके बाद फिर नीचे की तरफ एक अच्छा खासा फॉल हमें देखने को मिला, जहां पर बीएन ने अपने दिन का लो आज सुबह 10 बजे से पहले ही 42,202 पर लगा दिया था। दोस्तों इसी लेवल पर मार्केट ने ऊपर की तरफ एक पुल बैक लेने की कोशिश की और मार्केट फिर धीरे-धीरे ऊपर जाने यहाँ पे जाता रहा। तकरीबन 11:30 बजे के आसपास मार्केट ने फिर यहाँ से रिजेक्शन दी और नीचे की तरफ हमें एक फॉल दिखाई दी। फिर मार्केट ने एक पुल बैक लिया और फिर नीचे की तरफ आ गया। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको एक चीज, पैटर्न यहाँ पे नजर आएगा और वो पैटर्न ये है, मार्केट इसी जोन के अंदर तकरीबन 3 घंटे लगा के गई आफ्टर इनिशियल गैप डाउन। इसके बाद दोस्तों मार्केट में शॉर्ट कवरिंग आई, डब्ल्यू पैटर्न बना, बड़े लंबे लंबे यहाँ पे विक्स नजर आ रहे थे अगर आप देखेंगे ध्यान से, और जो मार्केट के अंदर क्लोजिंग हुई वो हुई तकरीबन 42,346 लेवल के आसपास। अब आपको समझने की ये ज़रूरत है कि मार्केट में एक्चुअली में हो क्या रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले मार्केट अब इतनी रेंज बाउंड क्यों है, क्योंकि उसका एक पहला कारण ये है कि यहाँ पर एफआईएस ने सेलिंग स्टार्ट की है मार्केट के अंदर। पिछले 2 दिन में अगर आप देखेंगे एफआईएस ने काफ़ी हद तक काफ़ी सेलिंग स्टार्ट की है और डेरिवेटिव्स में भी और कैश मार्केट के अंदर भी। आज भी तकरीबन 1700 करोड़ 1700 सीआर के आसपास सेलिंग हुई है मार्केट में इन कैश मार्केट, और तकरीबन 800 करोड़ 800 सीआर के आसपास सेलिंग हुई है मार्केट में डेरिवेटिव्स में। तो डेफिनेटली अब एफआईएस जिन्होंने अपनी पोजीशंस निचले लेवल्स पर बहुत स्ट्रांग बनाई हुई थी, वो यहाँ पर अपनी प्रॉफिट बुकिंग सेलिंग कर रहे हैं मार्केट में, और इसी वजह से मार्केट जो है वो ऊपर नहीं जा पा रही है। और यहाँ पे रेंज बाउंड क्यों है? बिकॉज यहाँ पर जो एफआई सेलिंग कर रहे हैं, डीआईएस ने मार्केट को होल्ड करके रखा हुआ है इस टाइम पर। 1200 करोड़ के आसपास डीआईएस ने आज बाइंग भी की है मार्केट में, इसीलिए जो मार्केट है वो आपको एक अच्छा खासा वन साइडेड मूव दिखा नहीं रहा। अब अगर हम यहाँ पे बात करें मार्केट के अंदर, तो यहाँ आपको एक क्लियर कट चीज नजर आ जाएगी कि मार्केट ने अपने लिए सिर्फ एक 200 पॉइंट की रेंज ही पकड़ी हुई है। मतलब एक रेंज ये है ये रेंज है तकरीबन दोस्तों 42,210 पर, और अगर हम ऊपर की तरफ देखें तो एक रेंज हमें ये नजर आएगी तकरीबन 42,400 की रेंज, मतलब इसी 200 पॉइंट की रेंज में मार्केट अटकी हुई है। अब कल क्या हो सकता है, अगर हम यहाँ पे ग्लोबल मार्केट्स की बात करें तो ग्लोबली यहाँ डाउ जोन्स की पहले बात कर लेते हैं। डाउ जोन्स में माइनस हंड्रेड के आसपास इस टाइम पर मार्केट चल रही है डाउ जोन्स की, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और अगर हम नैस्डैक की बात करें, इंडेक्स की जो ब्रॉडर इंडेक्स है वहां पे इस टाइम पर माइनस एटी थ्री। सो नैस्डैक को अगर आप देखेंगे वो कंपैरेटिवली ज़्यादा वीक है as compare to, to Dow Jones, और इसका कल आपको इफेक्ट bank Nifty निफ्टी पर भी डलता हुआ नजर आ सकता है। तो अभी के लिए अगर हम यहाँ पे देखेंगे, एक जो पॉजिटिव बात हुई Bank Nifty में वो ये कि Bank Nifty ने लास्ट में एक हमें शॉर्ट कवरिंग रैली दिखाई और क्लोजिंग हमें वहीं पर दी जहां पर वो तकरीबन ओपन हुआ था। तो इतने कुछ ज़्यादा यहाँ पे लॉसेस Bank Nifty ने नहीं पकड़े। तो यहाँ बीएन में आप कल मार्केट के अंदर एक flat again flat to plus minus hundred point की ओपनिंग देख सकते हो। अब ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर जैसे मैंने आपको बोला Bank Nifty पिछले दो तीन दिन से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। ये एक लेवल अपने रेंज में चल रहा है 42,200 से लेकर 42,400 की। जिस तरफ भी मार्केट इस रेंज को तोड़ेगी उसी तरफ हमें मूवमेंट मिलने देखने को मिल सकती है। तो कल के लिए क्या स्ट्रैटेजी होगी? देखिए 42,400 के ऊपर डेफिनेटली कॉल की ही पोजीशंस बनेंगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। और जो टारगेट्स आपके ऊपर की तरफ होंगे वो होंगे 42,500 और 42,550 के। पुट की पोजीशन सिर्फ और सिर्फ उस केस में अगर मार्केट आपको 42,200 के नीचे निकलती है, और फिर जो टारगेट्स आपके नीचे की तरफ होने चाहिए वो 42,125 और 42,075 तक के हो सकते हैं। और ये जो 200 पॉइंट की दोस्तों रेंज है, ये खास करके ये, ये पूरी की पूरी एक नो ट्रेडिंग जोन होनी चाहिए। अब ये नो ट्रेडिंग जोन क्यों है? क्योंकि दोस्तों इसमें यहाँ पर वीकली सीपीआर, इसी रेंज के अंदर मार्केट में वीकली सीपीआर बन रही है, और वीकली सीपीआर की वजह से मार्केट जो है जब भी वीकली सीपीआर में होती है तो एक अच्छा खासा मूवमेंट आपको नहीं दे सकती। तो दो ही सिनेरियो बनेंगे, 42,400 के ऊपर कॉल के और 42,200 के नीचे पुट के।
तो दोस्तों संभल के कल ट्रेडिंग कीजिएगा, क्योंकि कल मार्केट के अंदर वीकली सीपीआर और डेली सीपीआर बिल्कुल आपस में नज़दीक में है। तो ये जैसा जब भी ऐसा कॉम्बिनेशन बनता है मार्केट काफ़ी हद तक साइडवेज हो जाती है। तो उम्मीद करते हैं कि हम उस जोन में ना फंसें और मार्केट हमें एक गैप अप और या गैप डाउन देकर उन जोन से बाहर निकाल देगी। तो वीडियो अगर पसंद आई होगी दोस्तों तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा। चैनल को आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। लाइव स्ट्रीम को देखते रहें बिकॉज उसके अंदर जो मैं लेवल्स मार्क करता हूं आप डेफिनेटली उसका भरपूर फायदा उठा सकते हैं। तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, thank you and bye bye.